हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत करूंगा अपने चैनल पर। और आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लास ट्वेल्थ की बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी वाइवा बेस्ड क्वेश्चंस की वीडियो, जो कि पेंटिंग से है, फाइन आर्ट से है। अगर आपके स्कूल में अभी तक वाइवा नहीं हुआ तो मुझे लगता है कि ये कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपकी उस डर को दूर कर सकते हैं जो आपके माइंड में होगा कि पता नहीं एग्जामिनर क्या क्वेश्चन पूछ सकता है। ये बेसिकली बेसिक क्वेश्चंस हैं और इक्वली इंपॉर्टेंट है उन बच्चों के लिए जो क्लास इलेवंथ में है और जो क्लास ट्वेल्थ में है, क्योंकि देखिए वाइवा जब आप देने जाते हैं तो examiner is absolutely free to ask you any question regarding your subject, but आपकी फाइल, आपका डाटा तैयार होता है तो ठीक है, एक बाउंड हो जाता है एग्जामिनर। लेकिन मैंने बहुत सारे बच्चों की स्टेटमेंट सुनी है, जैसा कि आपको मैं कमेंट सेक्शन में बोलता हूँ आप अपने व्यूज़ लिखिए, उनका कमेंट आता भी है कि सर हमसे तो कुछ और ही पूछ लिया गया। तो ये बात आपको क्लियर करूंगा कि no doubt he is free to, means examiner आपका एक्सटर्नल जो है, he or she is absolutely free to ask you any question, लेकिन आपकी तैयारी अपने हिसाब से अच्छी होनी चाहिए और यही क्वेश्चन आपको हेल्पफुल होंगे। तो look at the very first question here, जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि what are the fundamentals of art. Fundamentals of art में अगर आपसे पूछते हैं तो आप बोलेंगे limbs of art, elements of art और प्रिंसिपल्स ऑफ आर्ट। ये बेसिक फंडामेंटल्स हैं आर्ट के, ये आपने इतना जवाब देना है। फिर अगर आपसे टीचर पूछता है कि डिफरेंट एलिमेंट ऑफ आर्ट आप बताइए, तो आप बोल सकते हैं shape, line, form, space, value, colour और टेक्सचर। आप कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन देखिए इनकी डेफिनेशन आपको इसलिए नहीं दे रहा मैं, अगर आप कहेंगे तो हंड्रेड परसेंट दूंगा, लेकिन मुझे है कि आपको हिंट दे रहा हूँ। आप इनकी डेफिनेशन, अगर मैंने आपके साथ यहाँ इनको जस्ट हेडिंग को एक्सप्लेन किया तो डेफिनेशन थोड़ा सा गो थ्रू, गो थ्रू कर सकते हैं आप अपनी बुक से। फिर उसके बाद अगर आपसे पूछा जाता है कि what are the different principles of art, तो balance, dominance, rhythm, opposition, transition point, vanishing point, ये कुछ एक हमारे आ जाते हैं, अ, डिफरेंट प्रिंसिपल्स ऑफ आर्ट। अब इन्हीं से रिलेटेड हमारे जो मेन, देखिए पेंटिंग अगर आप कर रहे हैं और आपको कलर्स की नॉलेज नहीं है तो समझिए you are not a painter. मैं ये नहीं कहता कि आपको पेंटिंग की लाइन में जाना है इसलिए आपको इसकी नॉलेज होनी चाहिए, लेकिन एक स्टूडेंट हैं अगर आप पेंटिंग के, मीन्स आर्ट्स के, फाइन आर्ट्स के, तो आपको पेंटिंग की नॉलेज तो होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपसे क्या पूछा जाएगा, ये कुछ बेसिक क्वेश्चंस, साथ में आपसे आपकी जो फाइल जिसमें ट्वेंटी आपने शीट्स बनाई होंगी, कुछ स्टिल होती हैं, कुछ नेचर बेस्ड होती हैं, वो सारी की सारी दस दस शीट का ऐसे डिवीजन होता है। फिर उसके अलावा आपसे जो है एक वहाँ पर प्रैक्टिकल के तौर पे एक पेंटिंग बोलने के लिए आपको कहा जाएगा कि बनाइए आप इसको हमारे सामने। तो बच्चों को तो कई बार ऐसा होता है कि ब्रश भी पकड़ना नहीं आता, बट, अ, फिर भी चलो समहाउ आपका काम चल जाता है। और इस वाइवा के बड़े ही इंपॉर्टेंट मार्क्स होते हैं, ऑलमोस्ट सेवेंटी मार्क्स का आपका वाइवा होता है, या हम कहें ओवरऑल आपका प्रैक्टिकल होता है जिसमें डिवीजन होता है मार्क्स का। तो आप कहाँ पर प्राइमरी कलर्स के बारे में क्या बता सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना if you are a student of fine arts. तो प्राइमरी कलर्स की डेफिनेशन आपने सबसे पहले देनी है कि ये बेसिक कलर्स होते हैं।
और इनको आप ऑब्टेन नहीं कर सकते by mixing any two colour. सबसे बड़ी बात इसकी ये होती है। And they are pure and are found in nature, nature में ही मिलते हैं जैसे होते हैं। They are also known as natural colours. The primary colours are, जैसा कि मैंने यहाँ पर भी लिखा हुआ है प्राइमरी कलर्स। जैसे बच्चे बोलते हैं कि सर आप पीछे तो हटते नहीं स्क्रीन से, आप देख सकते हैं प्राइमरी कलर्स में आते हैं। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आप डेफिनेशन मत बताइए कि बताइए मेन कलर्स कौन से हैं, तो प्राइमरी कलर में आप बोलेंगे ब्लू, रेड एंड येलो। फिर अगर आपसे पूछा जाता है सेकेंडरी कलर्स की डेफिनेशन बताइए, वो क्या होती है? The colours obtained by mixing two primary colours is a secondary, उनको सेकेंडरी कलर बोलते हैं। टू प्राइमरी कलर को आपने मैच किया तो एक सेकेंडरी कलर आपका तैयार हो जाएगा। वहां पर भी मैंने एग्जाम्पल के साथ आपको दिया है, जैसे रेड और ब्लू को अगर आप मिक्स करते हैं तो वॉयलेट बन जाएगा, अगर ब्लू और येलो को करेंगे तो ग्रीन बन जाएगा, रेड और येलो को करेंगे तो ऑरेंज बन जाएगा। तो ये इन कलर की मिक्सिंग करेंगे तो एक नया कलर बन के तैयार होता है। और ये जो बच्चा पेंट, पेंटिंग में या पेंटर बनना चाहता है, क्योंकि देखिए पेंटिंग को आप ये मत मान के चलिए कि it's not a good profession. जो पिकासो थे या और भी बड़े-बड़े महान पेंटर्स हुए हैं, उनकी पेंटिंग्स मिलियंस ऑफ डॉलर्स में जाती रही हैं। तो उनकी कुछ एक स्टोरी भी है जो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कभी टाइम मिला तो। फिर इसके बाद बात करते हैं, अ, या इसके बारे में ये भी कहा गया है कि जो सेकेंडरी कलर्स हैं they are also three, they are violet, green and orange. ये सेकेंडरी कलर में तीन कलर आ जाते हैं। Next we have tertiary colours. अब, अब आप इनको कैसे ऑब्टेन करेंगे और टर्शरी कलर्स एक्चुअल में होते क्या हैं? तो when we mix one primary one secondary colour, तो तब हमें मिलता है टर्शरी कलर। तो यहाँ पर फिर से आपको थोड़ा सा अपनी नॉलेज को दिखाना है, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप नहीं कर पाएंगे। और मैं चाहता हूँ कि आप टर्शरी कलर की जो डेफिनेशन है वो प्रॉपर वे से लर्न कीजिए, क्योंकि जो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉम्बिनेशन बनाया गया है उसका। अब देखिए यहाँ ऑलरेडी लिखा हुआ है, इसके अलावा टर्शरी कलर के अलावा हमारे पास आते हैं हॉट कलर्स और उसके बाद आते हैं कोल्ड कलर्स, तो उनकी डेफिनेशन भी आपको गिवन है। अब बच्चे कहते हैं कि सर आप हमें जो है थोड़ा सा इनकी डेफिनेशन भी दे दिया करो, लेकिन वीडियो को मैं इतना रखना चाहता हूँ जिसमें आपको, अ, इजी रहे, कन्वीनियंट रहे। तो मैंने एक छोटा सा और पॉइंट भी आपके साथ डिस्कस करना है। जैसे एग्जाम्पल आपसे बोल दिया जाए कि आप इंडिगो कलर कैसे गेन करेंगे, तो वहाँ पर आप उसी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग आप बोलेंगे कि ये टर्शरी कलर के कैटेगरी में आता है और वॉयलेट एंड ब्लू को ऐड करके बनाया जा सकता है। फिर अगर आप ऑरेंज एंड रेड को, अ, जो, अ, ज्वाइंट करते हैं तो सेफ्रून कलर बन जाएगा, फिर येलो एंड ऑरेंज को करते हैं तो डीप येलो बन जाएगा। तो ये कुछ एक ऐसी कैटेगरी है, ये सिर्फ उस पेंटर को पता होती है, उसको ये चीज़ें लर्न करने की ज़रूरत नहीं होती। वो सिर्फ, अ, दस बार बीस बार करेगा तो उसको माइंड में आ जाता है कि मुझे ये कलर ऐसे ऑब्टेन करना है। उसके अलावा जो मैंने आपको बोला हॉट कलर्स की category, the colours which give heat and have maximum wavelength, they are called as hot colours. और ये टू हॉट कलर्स होते हैं, रेड एंड येलो।
इसके अलावा कोल्ड कलर्स की बात करें तो the colours which give the effect of coolness and have minimum wavelength. अब वहाँ पर क्या है, मैक्सिमम वेवलेंथ है तो वो हॉट कलर्स की कैटेगरी में है। अब यहाँ मिनिमम वेवलेंथ है तो ये कोल्ड कलर्स की कैटेगरी में है। ये आ जाते हैं blue and green. Then you can also go for complementary और अपोजिट कलर्स, ये एक अलग चीज़ होती है, अपोजिट कलर्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। Colours which are located opposite one another on the colour wheel. आपने जैसे फाइन आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं तो आपने देखा होगा बुक में कलर व्हील गिवन होता है, वहाँ क्या होता है, थोड़ा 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 गैप होता है। गैप इन द सेंस कि वो कलर तो बिल्कुल कनेक्टेड होते हैं आपस में, लेकिन अगर एक ऑरेंज है, ऑरेंज के साथ थोड़ा सा लाइट ऑरेंज, थोड़ा ऐसे जो है करते करते जो है वो कलर बिल्कुल तीन या चार कैटेगरी में आ जाता है। तो ये हम कह सकते हैं for example red and green, yellow and purple, blue and orange colours which when mix together will be in color theory produce a neutral color, a color which is neither warm nor cool. तो ये कैटेगरी आ जाती है आपकी कॉम्प्लीमेंट्री और अपोजिट कलर्स की। तो बच्चों वैसे तो ये वीडियो आपके लिए बेसिकली इसलिए बना रहा हूँ कि आप थोड़ी सी अपनी नॉलेज को और अपडेट करें, लेकिन इतना कहना चाहूँगा कि अगर आपकी किसी भी तरह का और भी डाउट है तो आप विदाउट एनी हेजिटेशन मुझे बता सकते हैं, मैं आपकी हर पॉसिबल हेल्प करूँगा, जो भी उससे रिलेटेड डाटा होगा आपको देने की कोशिश करूँगा। और साथ में किसी भी चैप्टर के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ज़रूरत है तो चाहे वो इंग्लिश है, पॉलिटिकल साइंस है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है या बिजनेस स्टडी कॉम या इकोनॉमिक्स की बात करें, वहाँ पर भी आप बता सकते हैं। फिजिकल एजुकेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की अगर आप ज़रूरत है वो भी आप बता सकते हैं। अब देखिए एक वर्ड मैंने और भी इसमें बोला है न्यूट्रल कलर, ये क्या होते हैं, black, white, grey and brown, इनको हम कह सकते हैं न्यूट्रल कलर्स। और उसका रीज़न आप दे सकते हैं, they are theoretically neither warm nor cool, ना तो गर्म है ना ही ठंडे हैं। Some neutral colours may be achieved by, आप उनको कैसे अचीव कर सकते हैं, by mixing a complementary colour pair which neutralises them. तो ये न्यूट्रल कलर की डेफिनेशन हो जाएगी। सो आई होप सो आपको थोड़ा सा क्लियर हो चुका होगा, कुछ चीज़ें आप जो कॉन्सेप्ट भूल चुके थे वो आपके माइंड में थोड़ा सा एंटर कर चुके होंगे। और अब आपको जो नेक्स्ट वीडियो दूंगा वो पर्टिकुलरली ट्वेल्थ क्लास के लिए होगी, उन, उन्हीं के जो टॉपिक्स हैं डिफरेंट, अ, जो स्कूल्स हैं उनसे रिलेटेड आपको वीडियो देने वाला हूं। तो आई होप सो, अ, आप उसका वेट करेंगे और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much and have very nice day.